नमस्कार, मैं टैरो कार्ड रीडर और एस्ट्रोलॉजर नीलम। नवरात्रि के चौथे दिन जो देवी पूजी जाती हैं उनका नाम है कुष्मांडा देवी। पुराणों के अनुसार देवी कुष्मांडा की हंसी की किलकारी से इस पूरे ब्रह्मांड की रचना हुई। देवी सूर्यमंडल के अंदर निवास करती हैं और इतना तेज संभाल पाना केवल इन्हीं देवी में इतनी क्षमता है। इसी कारण इन देवी का की आभा सूर्य के समान चमकती है। देवी को कुम्हड़े की बलि चढ़ाई जाती है। ऐसी मान्यता है कि कुम्हड़े को ब्रह्मांड का प्रतीक माना जाता है और इसी को प्रतीक के रूप में देवी को जब चढ़ाया जाता है तो वो आपकी हर हर तरह की मनोकामना पूर्ण करती हैं। अगर आप कुम्हड़ा किसी कारणवश न चढ़ा पाएँ, आप फिर कुम्हड़ा आपके पास ना मिले, आपको ना प्राप्त हो, तो आप कुम्हड़े से बनी जो मिठाई होती है जिसे पेठा कहा कहा जाता है उसे चढ़ा सकते हैं और उसे चढ़ाकर देवी का ध्यान करते हुए अपनी जो भी आपकी इच्छा है, मनोकामना है, उसे देवी के आगे ज़रूर रखें। चौथे दिन देवी का पूजन करने के साथ साथ अगर सूर्य भगवान को आप जल चढ़ाते हैं, सूर्य भगवान का भी पूजन करते हैं, तो आपको सूर्य ग्रह से संबंधित जितनी भी परेशानियां चल रही हैं या सूर्य किसी जातक की कुंडली में क्षीण अवस्था में बैठा है तो वह दोष भी दूर हो जाता है, उसका लाभ आपको मिलता है। सूर्य ग्रह की शुभता प्राप्त होती है। देवी कुष्मांडा का ये रूप जो है वो अत्यंत निर्मल है। देवी का रूप आनंद देने वाला है। देवी का ये रूप भक्त वत्सल माना जाता है। देवी का रूप अत्यंत ही निर्मल व भक्त वत्सल है। देवी का पूजन करते समय निश्चल मन से देवी के चित्र का ध्यान करें। हाथों में पुष्प लेकर अपनी मनोकामना उनके आगे व्यक्त करें करते हुए और इस मंत्र का जाप जरूर करें, ओम देवी कुष्मांडे देवे नमः। इस मंत्र को 108 बार पढ़ें और इसके साथ साथ देवी के देवी की जो दुर्गा स्तुति है वो अवश्य करें। देवी के नामों का सिमरन जरूर करें। ऐसा करने से आपको तीनों लोकों का सुख व साधन प्राप्त होते हैं। भवन निर्माण की यदि किसी की इच्छा है तो वह शीघ्र पूरी हो जाती है। प्रातः काल में उठकर देवी का नियम अनुसार पूजन करने के पश्चात छोटी-छोटी कन्याओं को खीर व मालपुए खिलाएं और ऐसा करने से देवी के अनुकंपा आप पर बनी रहेगी, धन के अभाव दूर हो जाएंगे। देवी को दही का भोग भी अवश्य चढ़ाएं। दही का भोग लगाने से आपके जीवन में शुक्र ग्रह की प्रभुता बढ़ेगी, धन धान्य की वृद्धि होगी। चौथी नवरात्रि पर छोटी बच्चियों को खिलौनों का दान करना या खिलौने उपहार में देना आपके जीवन में चल रही आकस्मिक बाधाएं इससे दूर हो जाती हैं, टल जाती हैं। देवी कुष्मांडा को प्रसन्न करने के लिए छेने से बनी मिठाई का भोग लगाएं। छेने से बनी मिठाई या सिका हुआ छेना देवी कुष्मांडा को बेहद प्रिय है।
देवी कुष्मांडा का पूजन करने वाले व्यक्ति के जीवन में किसी भी प्रकार की स्वास्थ्य से संबंधित परेशानी चल रही हो तो वह दूर हो जाती है। किसी भी प्रकार का धन का अभाव हो तो वो दूर हो जाता है। पिता पर अगर कष्ट चल रहा हो तो उससे भी निजात मिलती है। देवी कुष्मांडा का ध्यान करें और उनका पूजन करें और ये नवरात्रि आपके लिए सुख और सफलता लेकर आएं। धन्यवाद।